कि हमारे टापू के चारों और विकास जारी रखना चाहिए। गंडाज्य के लिए मेरी दृष्टी ये हैं कि हर एक टापू को विकसित करना। हमारे प्रतियेक हमवतन को उनके जीवन में आगे बढ़ना होगा। उन्हें अपने जीवन को बहतर बनाने के लिए अफसर मिरना होगा। उन्हें ये प्रतित होना चाहिए कि सरकार उनके हीट में काम कर रही हैं और ऐसे मौके पैदा कर रही हैं जिनके माध्यम से उनके उनके परिवार का और उनके बच्चों का परिश्य बहतर हो। जैसे कि रुड्रीक्स को परिवर्टित किया गया, आगालेगा में भी मैं ये चाहता हूँ कि मेरे हमवतन अच्छी परिस्थितियों में अपने जीवन बितानी के साथ साथ विकास और बहतरीन जीवन स्थर के साक्षी बनी. हम सब ही को पता हैं कि हवाई और समुद्री कोनेक्टिविटी के बिना प्रगर्टी संभव नहीं हैं. इसलिए ये आवशक था कि इन सब ही सुविधाओं को कायम की जाए. बोदकाल में कुछ निताओं ने कई बाते की परंटू वे इस प्रकार की तरक्य करने में असफर रही. मुझे दर्व है कि मेरी सरकार के अंतरगर्ट हमने आपके सपनों को साकार किया है. आगालेगा उन्नती की रह पर हैं. अब से वो दिन समाथ हुए जब कई सब्ताहों तक के प्रतिक्षा करनी होती थी मुर्शत जाने के लिए और ज़रूरी सामान प्राप्त करने के लिए. साथ ही, नई आर्थिक गतिवी धियांवरी विकसित की जा सकेंगी, जिनके माध्यम से अगालेगा की अर्थनीती बरहेगी. जैसे की रेजिदेंट मानेजर ने कहा, इन दो परियोजनाओं को अमल मिलाने के साथ साथ, कई समुदाइक परियोजनाएं भी साकार की गई हैं, जिनकी प्रतिक्षा यहां की जनता कर रही थी. आपके लिए एक पुस्तकाले का गठन किया गया हैं, और इसके माध्यम से आप टेक्नलोजी का प्रयोग करके विश्व से संपर्क कर पाएंगे. एक बहु उद्देश्य कक्ष का भी गठन किया गया हैं, जिसके जर्ये बैठके लगाई जा सकेंगी. मचेरों के लिए एक लेंडिंग स्टेशन, एक प्रशासनिक दफ्टर और विभीन सामानों की विक्री के लिए एक अधिक बड़ा स्थल ये सभी सुविधाएं, आपकी दैनी गतिविधियों में काम आएंगी. मैं इस पर भी आप लोगों का ध्यान आकरशित करना चाहूंगा, कि हम पच्चास आवास इकाईयों के निर्मान पर भी काम कर रहे हैं. ऐसे कई प्रतबंध हैं, जिनको लेकर समाधान ढूनना हैं, परंदू, जैसे कि हम कहते हैं, कि जब इच्चा हों, तो समाधान मिल ही चाता है. मैं आपको ये आश्वासन दे रहा हूँ, कि हम सभी कोशिशें जारी रखेंगी, जिससे किया गालिका अपनी देरी को पार कर सके. आप जूठी बातों पर ध्यान मत दीजिए, ये बूरे इरादे वाले लोग हैं, जो आपको ये बताना चाहते हैं, कि यहाँ पर एक मिलिटेवी बेस होगा, आप देख सकते हैं.